दोस्तों, स्कैम सीरीज में आज हम बात करेंगे एक नए तरह के स्कैम के बारे में, जिसमें 81 लोगों के साथ 1 करोड़ रुपए का fraud मुंबई में किया जा चुका है। इसका नाम है KYC fraud और ये KYC fraud के बारे में बहुत सारे मीडिया पोर्टल्स ने भी कवर किया है ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इसको लेकर के जागरूक हो सके। तो कैसे KYC fraud किया जा रहा है, कैसे लोगों के साथ ठगी की जा रही है, आज हम इस वीडियो में डिटेल में बात करने वाले हैं। तो चलिए जानते हैं कि क्या है KYC fraud, कैसे KYC fraud में लोगों के साथ ठगी की जा रही है। तो दोस्तों, हम सबको पता है कि KYC यानी कि know your customer हर एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन या फिर बैंक में होता है। खास करके लेन देन के मामले में KYC करवाया जाता है ताकि पैन कार्ड और आधार कार्ड को उस अकाउंट से लिंक किया जा सके। लेकिन आजकल इसी KYC का इस्तेमाल करके धड़ल्ले में fraud किया जा रहा है, यानी कि लोगों के साथ ठगी की जा रही है। अब ये KYC fraud होता कैसे है, इसके बारे में जानते हैं। तो देखिए, KYC fraud बड़ा ही सिंपल तरीके से किया जा रहा है और आपको यकीन भी नहीं होगा कि क्या ऐसे भी fraud हो सकता है। तो देखिए, होता ऐसा है कि बाई मिस्टेक कोई बंदा किसी दूसरे बंदे के यूपीआई नंबर पर, चाहे वो फोन पे हो, गूगल पे हो या पेटीएम हो, उस पर कुछ पैसे भेज देता है। भेजने के बाद उस नंबर पर कॉल करता है और कॉल करके उसको बताता है कि हमने बाई मिस्टेक आपके यूपीआई नंबर पर पेमेंट कर दिया है, प्लीज आप उस पैसे को मेरे को वापस कर दें। जाहिर सी बात है, आप भी यही कहेंगे कि भाई बाई मिस्टेक आया है, हम वापस कर देंगे, इंसानियत के नाते तो इतना कोई भी समझ सकता है। लेकिन वापस करने के बाद ही ये सारा का सारा खेल शुरू होता है कि आप ये सोच करके कि भाई बाई मिस्टेक पैसे आ गए हैं, अकाउंट में दिखा भी रहा है, हम उसे पैसे वापस उसी के उसी नंबर पे वापस कर देते हैं। लेकिन जैसे ही आप वापस करते हैं उसके पैसे उसी नंबर पे जिस नंबर से आपके यूपीआई नंबर पर बाई मिस्टेक आया, आपका मोबाइल हैक हो जाता है और हैक होने के बाद आपके मोबाइल का सारा कंट्रोल उस बंदे के पास होता है जो बंदा आपको कहता है कि बाय मिस्टेक हमने आपके यूपीआई नंबर पर पैसे भेजे। अब देखिए, ये जान करके आपको भी हैरानी हो रही होगी कि भाई कोई बंदा मुझे बाय मिस्टेक पैसे भेज देगा और हम उसी के नंबर पर पैसे वापस भेज देंगे तो हमारा फोन हैक कैसे हो जाएगा। लेकिन यही तो समझने वाली बात है कि हैक कैसे हो जाएगा। एक्सपर्ट्स का मानना है कि जिस नंबर से आपके नंबर पर पैसे आते हैं, यानी कि आपके यूपीआई नंबर पर पैसे गए, दरअसल उसी नंबर में कुछ झोल है। उसी नंबर के थ्रू स्पाईवेयर, मालवेयर आपके मोबाइल फोन में इंजेक्ट कर दिया जाता है और जैसे ही आप वापिस से उसी नंबर पर पैसे भेजने के लिए हिट करते हैं तो वो मालवेयर और वो स्पैमवेयर आपके मोबाइल फोन में एक्टिवेट हो जाता है और एक्टिवेट होते ही आपके फोन का पूरा का पूरा कंट्रोल उस बंदे के पास चला जाता है और आपके फोन में पड़ा हर एक जानकारी, हर एक चीज का एक्सेस उसके पास हो जाता है, इंक्लूडिंग आपका KYC डिटेल्स। और आज के डेट में पैन कार्ड और आधार कार्ड से कितना ज्यादा fraud हो रहा है ये हमें और आपको सबको पता है। और कई सारे मैंने भी वीडियो बनाए हैं कि पैन कार्ड और आधार कार्ड का इस्तेमाल करके कैसे कई सारे लोन ले लिए गए, कई सारे fraud कर दिए गए और जिसका वो डॉक्यूमेंट था उसे पता तक नहीं। आप इसके बारे में इंडिया टुडे का ये रिपोर्ट ही देख लीजिए जिसमें डिटेल में इस बारे में छापा है। टाइटल लिखा है कि scammers steal R S one crore from 81 users in a viral KYC scam in Mumbai, how to stay safe. तो इसके बारे में जो स्कैम है, 81 लोगों के साथ कैसे 1 करोड़ रुपए की ठगी की जा चुकी है, उसके बारे में डिटेल में यहां पे इंडिया टुडे ने लिखा है और बाजाबते यह भी बताया है कि किस तरह से यह fraud हुआ। तो how UPI scam take place. तो दरअसल ये यूपीआई के थ्रू तो हो जरूर रहा है, लेकिन ये लेकिन इसे KYC scam बताया जा रहा है। ठीक है, अब देखिए यहां पर क्या है कि according to the reports in such UPI scam the fraudsters send money to the victim account through the UPI app and them claims it was sent by mistake. यानी कि किसी ने दूसरे बंदे के पास पैसे भेजा और बाय मिस्टेक पैसा चला गया, ऐसा बताता है। इसके बाद the fraudster then call the victim and ask them to repay the amount to their number. यानी कि जो fraud, fraud करने वाला बंदा होता है वो फोन करके कहता है कि बाय मिस्टेक पैसे चले गए, आप मुझे पैसे वापस कर दीजिए। If the victim repays the amount using the UPI app, malware infects the victim device, giving the scammer access to their entire data, including bank and KYC, यानी कि know your customer details such as PAN and Aadhaar, which information the scammer can hack into the victim's bank account and cause further damage. अब इस तरह के KYC fraud से कैसे बचा जाए इसके बारे में भी थोड़ा जान लीजिए, ताकि अगर इस तरह का कोई सिचुएशन आपके साथ में भी बने या आपको भी कोई फोन करके कहे कि बाय मिस्टेक आपके यूपीआई नंबर पर मैंने पैसे भेज दिए हैं, तो आप कैसे इसको डील करेंगे, आप थोड़ा इसके बारे में जान लीजिए। तो देखिए, कोई भी आपको बाय मिस्टेक पैसे भेज दे, चाहे 5000, 10,000, 5 लाख जो भी हो, आपके यूपीआई नंबर पर पैसे आ जाते हैं तो आप उसका कंप्लेंट सबसे पहले आप अपने बैंक में करेंगे, कस्टमर केयर को फोन करके कि हमारे नंबर पर कोई अननोन ट्रांजैक्शन आया है, ठीक है, ताकि बैंक के नॉलेज में भी ये अननोन ट्रांजैक्शन की जानकारी हो। दूसरा काम आप क्या करेंगे कि अगर वो बंदा फोन करके पैसे रिटर्न करने की बात करता है तो आप अपने बैंक के ब्रांच में जाएंगे और रिटर्न में कंप्लेंट देंगे कि इस नंबर से इतने पैसे हमारे अकाउंट में आए हैं जो कि अननोन है।
और हम गुड फेथ पे या कहिए तो एज अ ह्यूमन बीइंग एक इंसानियत के नाते हम उसके पैसे वापस करना चाहते हैं, आप उस ब्रांच से रिक्वेस्ट करेंगे कि आप उसके पैसे हमारे अकाउंट से रिटर्न कर दें, यानी कि रिवर्ट कर दें। तो यहां पर यह होगा कि अगर इन सारे मामलों में बैंक इन्वॉल्व होगी तो आपका किसी भी तरह से नुकसान नहीं होगा, और अगर किसी भी तरह का नुकसान होने की बारी होगी तो फिर वहां पर बैंक आपके साथ होगी और आपका नुकसान नहीं होने देगी। तीसरा काम आप क्या कर सकते हैं कि अगर ज्यादा ही जिद करे तो आप पुलिस स्टेशन में जाएं और इसको एक लिखित कंप्लेंट दे दें कि एक अननोन ट्रांजैक्शन हमारे नंबर पर आया है और वो बंदा इस तरह से हमारे को कह रहा है, ताकि आप भी अपने एंड से सेफ रहें, आपके तरफ से कोई प्रॉब्लम ना हो, आपके अकाउंट में किसी तरह का प्रॉब्लम ना हो और आपका किसी भी तरह का कोई नुकसान ना हो सके। तो इस तरह से आप इस पर एक्शन ले सकते हैं ताकि आप खुद को सेफ रख सकें। भले ही आप पैसे वापस करना चाहते हो लेकिन डायरेक्टली खुद मत कीजिए, बल्कि बैंक में जाइए, वहां पर रिटर्न कंप्लेंट दीजिए और बैंक के थ्रू करवाइए। तो ये है कंप्लीट स्टेप जिससे आप इस तरह के KYC fraud से बच सकते हैं, KYC scam से बच सकते हैं। तो यही है KYC scam और किस तरह से इससे बचा जा सकता है, इसके बारे में डिटेल में आपने इस वीडियो में जाना। तो चलिए आज तक के लिए इतना ही। अगर इससे रिलेटेड फिर भी कोई सवाल हो, क्वेरी हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा लोग साथ शेयर करें और इसी तरह के वीडियोस के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें।